हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं हूं girraj sharma और ये मेरा पहला ब्लॉग है शर्मा जी के ब्लॉग चैनल पर। आ, जैसा कि आप सभी जानते होंगे जो लोग पहले से जुड़े हुए हैं कि सरल टॉक पर हम मुद्दों की बात करते हैं, तो सरल कॉमेडी पर हम व्यंग्यात्मकता के माध्यम से आ, मुद्दों को उठाते हैं, तो सरल लाइफ पर हम स्वास्थ्य को लेकर के बात करते हैं। हमने सोचा क्यों ना ब्लॉगिंग के माध्यम से आप लोगों से बात की जाए, आप लोगों को भी जाना जाए, आप लोगों के सवालों के जवाब भी दिए जाएँ। मैं इस वक्त मौजूद हूं अपने जन्म स्थान मध्य प्रदेश के morena में, तो सोचा कि पहला ब्लॉग क्यों ना अपने जन्म स्थान Hometown से ही बनाया जाए। आ, दोस्तों सबसे पहले कई लोग होंगे जिनको मेरे बारे में पता नहीं होगा, तो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं जिससे आप सभी लोग अच्छे तरीके से जान सकें, एक दूसरे से हम लोग बात कर सकें। आ, मेरी जो पूरी पढ़ाई है वो आ, morena से ही हुई है और मेरी जो डिग्री है, डिग्री में मैंने बी फार्मा किया है और वो मैंने इंदौर से किया है, आईपीएस कॉलेज से। उसके बाद मैंने जर्नलिज्म किया, यानी कि बी फार्मा करने के बाद मैंने जर्नलिज्म किया है दोस्तों। और मेरा जो शौक़ था वो उसी क्षेत्र में था, तो साथ साथ में मैं करता रहता हूँ जैसा कि आप जानते होंगे। और मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर morena में जो हमारा स्टूडियो है वहाँ पर भी आपको ले चलूँगा। सरल टॉक का जो स्टूडियो है वहाँ पर बताऊंगा कि कैसा है हमारा छोटा सा स्टूडियो, लेकिन आप लोगों के प्यार ने उसे बड़ा बना दिया है और आप लोगों का प्यार इसी तरीके से रहेगा तो मध्य प्रदेश ही नहीं पूरे देश के साथ साथ सरल टॉक की आवाज़ गूंजेगी और स्टूडियो भी हम समय के अनुसार और बड़ा कर लेंगे। लेकिन हमारी कोशिश है कि आप लोगों के मुद्दे प्रदेश के साथ साथ पूरे देश में गूंजें और वो तभी गूंजेंगे जब आप लोगों का प्यार बना रहेगा, आप लोग दिल से शेयर करेंगे। ब्लॉगिंग के माध्यम से हमारा जो पर्पज़ है वो यही है कि आपको समझा जाए और अपने बारे में भी कुछ ना कुछ बताया जाए, कुछ रोचक चीज़ें आप लोगों से शेयर की जाए। तो अभी इस वक्त आप देख रहे हैं ये छत है मेरे घर की, यहाँ पर मैं मौजूद हूँ। तकनीकी चीज़ें अभी पता नहीं है मुझे, पहली बार मैं ब्लॉग बना रहा हूँ। दोस्तों ये मेरे पापा जी हैं और इस समय नाश्ता कर रहे हैं। हालांकि मैंने अभी नाश्ता नहीं किया है क्योंकि मैं अभी रेडी नहीं हुआ हूँ, बस वैसे ही पॉलिश कर लिए ऊपर से। पापा जी नहा चुके हैं। और ये कहाँ की कचौड़ी है पापा जी?
गोपाल कचौड़ी वाले
गोपाल कचौड़ी वाला morena. अगर आप आते हैं तो गोपाल की कचौड़ी आप खा सकते हैं, बेहद स्वादिष्ट है।
मार्कंडेय मंदिर के सामने।
मार्कंडेश्वर मंदिर के सामने। और पापा जी इसको बड़े ही जो है लजीज, मतलब पूरे आनंद के साथ इसको खा रहे हैं। आप भी कुछ खा रहे हो साथ में तो बताते चलिएगा कि आप लोग क्या खा रहे हैं। तो दोस्तों अब मैं हो चुका हूँ रेडी, तो चलिए लिए चलता हूँ आपको morena के सरल टॉक के स्टूडियो में। तो दोस्तों मैं फाइनली आ पहुँचा हूँ अपने सरल टॉक के स्टूडियो में। अंदर चलते हैं, देखते हैं कैसा है। तो हम अंदर आ रहे हैं, अभी लाइट ऑफ है, लाइट चालू करके देखते हैं कैसा है हमारा ये छोटा सा स्टूडियो और आपको बताते हैं।
लाइट चालू हो गई है, सारी लाइट ऑन कर दी है। आ, दोस्तों ये डेस्क है हमारे स्टूडियो की, ये चेयर है और इस साइड की लाइट भी ऑन करके आपको बताते हैं। ग्रीन स्टूडियो है, नया तैयार किया है, लेकिन प्रोग्राम काफ़ी कम यहाँ पर रिकॉर्ड हो पाए हैं क्योंकि मैं मुख्य रूप से इंदौर रहता हूँ। आप सभी जानते हैं इंदौर, उसके आसपास से ही हम रिकॉर्ड करते हैं और ये मेरा Hometown है, तो जब कभी आना होता है ये स्टूडियो देख सकते हैं आप, छोटा सा लेकिन आपके प्यार से ये बड़ा ही है हमारे लिए। ये कुर्सी है जहाँ पर जो भी गेस्ट आते हैं उनका हम साक्षात्कार करते हैं, इंटरव्यू करते हैं। ये संवाद प्रोग्राम हम पहले करते थे उसका है और ये पूरा इस तरीके से व्यवस्थित है। दोस्तों आपको मैं यहाँ पर ये भी बता देता हूँ कि जो न्यूज़ चैनल्स होते हैं उनका सेटअप अलग होता है। अगर मौका लगा कभी आपको न्यूज़ चैनल बताने का, कभी जाऊंगा कहीं पर तो आपको वो भी मैं बताऊंगा, लेकिन ये सेटअप स्टूडियो का है और ये ग्रीन पर्दा यहाँ पर इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर बैकग्राउंड चेंज कर दिया जाता है। जो आप टीवी चैनल्स पर देखते हैं बैकग्राउंड चेंज हो जाता है, वो ग्रीन स्टूडियो की वजह से होता है। स्टूडियो आज के समय में कई कई तरह के आ गए हैं, आप सभी देखते हैं बहुत प्यारे स्टूडियो आ गए हैं, लेकिन ये ग्रीन स्टूडियो है जिससे क्रोमा कट जाता है। और चैनल जब आप जाएंगे तो वहाँ पर स्क्रिप्ट राइटर की डेस्क होती है, इनपुट डिपार्टमेंट होता है, आउटपुट डिपार्टमेंट होता है, काफ़ी बड़ा जो है सेटअप होता है। तो कभी अगर मैं चैनल जाऊंगा मध्य प्रदेश के किसी में तो आपको ब्लॉग में वो भी बताऊंगा। दोस्तों मेरा ब्लॉग कैसा लगा और आप मेरे बारे में और क्या जानना चाहते हैं कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिए और शर्मा जी के ब्लॉग चैनल को अपना प्यार दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, हर जगह इसे शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अपनी राय ज़रूर दीजिए।